अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम exercise 9.5 का part 2 करने जा रहे हैं, जिसमें हम Hyperbola के डिफरेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे प्रीवियस वीडियोस में हमने Hyperbola शुरू कर लिया था इसके पार्ट 1 में, और क्वेश्चन नंबर 1 के इसके शुरू के पार्ट्स हमने किए थे। आज की वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 1 के फर्दर पार्ट्स करेंगे, जो कि पार्ट नंबर 4 से अपना काम शुरू करेंगे। और इसमें भी हमें इक्वेशन ऑफ Hyperbola he find out करनी है, जिसका सेंटर ओरिजिन पे है और इसका ट्रांसवर्स अलोंग, जो ट्रांसवर्स एक्सिस है वो अलोंग एक्स एक्सिस पे है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं, it is given that the centre is at origin, centre इसका ओरिजिन पे होगा। और ट्रांसवर्स एक्सिस की अगर हम बात करें तो transverse axis along X axis है, is along X axis. So the equation of hyperbola will be, अपने चार्ट पे आ, आके देखते हैं हम कि कौन सा केस है कि जिसका आ, हमारे पास जो ट्रांसवर्स एक्सिस है वो अलोंग एक्स एक्सिस है, तो ये वाला केस है, इसका ट्रांसवर्स अलोंग एक्स एक्सिस है और सेंटर ओरिजिन पे है। तो ये इक्वेशन हमारे पास होगी x square upon a square minus y square upon b square is equals to 1। So the equation of hyperbola will be x square upon a square minus y square upon b square is equals to 1। इसको अब इक्वेशन 1 का नाम दे देते हैं। तो स्टूडेंट अब यहाँ पे आ, हमें जो इन्फॉर्मेशन गिवन है वो तो हमने यूज की यहाँ से कि transverse axis along X axis है। दूसरी कंडीशन ये है कि इसका जो लेटस रेक्टम है वो 10 यूनिट्स है। इट इज गिवन that जो लेटस रेक्टम होता है वो बेसिकली इक्वल होता है, फॉर्मूला आपको याद होगा, मैंने शुरू में बताया भी था लेटस रेक्टम का, वो 10 यूनिट्स है, यानी कि लेटस रेक्टम इक्वल होता है two b square upon a is equals to 10 units. तो यहाँ पे b square upon a, 2 यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा था, यहाँ के डिवाइड हो जाएगा, तो टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो b square equals to five a.
राइट। अब इसकी जो दूसरी कंडीशन है वो ये कि इसके जो इसेंट्रिसिटी है वो इक्वल है थ्री अपॉन टू के। अब स्टूडेंट हमारे पास एक फॉर्मूला होता है सी फाइंड आउट करने का। We know that C is equals to A E, और ए हमें अभी मालूम नहीं है और ई है थ्री अपॉन टू, तो सी की वैल्यू है three A upon two. B और सी की वैल्यू हमें पता चल गई है, इन टर्म्स ऑफ ए ही है। अब इन दोनों की हेल्प से हम ए फाइंड आउट करेंगे। We know that C square is equals to A square plus B square, और सी स्क्वायर, सी की वैल्यू हमें पता है थ्री ए अपॉन टू का स्क्वायर, और बी स्क्वायर क्या है फाइव ए। थ्री का स्क्वायर ये हो जाएगा nine A square upon four, और इसको भी लेफ्ट साइड पे ले आइए और इसको भी लेफ्ट साइड पे ले आइए, तो माइनस में हो जाएगा इज इक्वल्स टू जीरो। अब A square A square nine upon four minus one, calculator में कीजिए या एलसीएम लेके कीजिए, तो nine minus four is five by four A square minus five A is equals to zero. यहाँ से हम फाइव ए कॉमन ले लेते हैं तो अंदर रह जाएगा one upon four A minus one is equals to zero. Either five A is equals to zero, A is equals to zero, this is not possible, not possible. तो दूसरा केस लेते हैं। दूसरा केस क्या है, one upon four A minus one is equals to zero, तो A upon four is equals to one, तो ए की वैल्यू है फोर। तो इस वाले केस को हम कंसिडर करेंगे जिसमें ए की वैल्यू फोर आई है, और इस ए की वैल्यू को हम पुट करेंगे ताकि बी की वैल्यू भी हमें मिल जाए। तो इसको इस इक्वेशन में पुट करेंगे जिसमें B square is equals to five A था, ये वाली कंडीशन। तो ए हमने फाइंड आउट कर लिया जो कि फोर है, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई ट्वेंटी, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी।
तो अब इसके बाद इक्वेशन 1 में ए और बी की वैल्यू पुट कर देंगे। Put in equation 1 x square upon a square, a क्या है 4 का स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर और बी स्क्वायर की वैल्यू तो ऑलरेडी मौजूद है 20 इज इक्वल्स टू 1। तो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा x square upon 16 minus y square upon 20 is equals to 1। This is your final result. यानी कि हमने इक्वेशन ऑफ Hyperbola फाइंड आउट कर ली है जिसके लेटस रेक्टम की लेंथ है 10 यूनिट और इसकी इसेंट्रिसिटी है थ्री बाई टू और इसका सेंटर ओरिजिन पे है और इसका transverse axis along x axis है। अब इसी का क्वेश्चन नंबर 1 का ही नेक्स्ट पार्ट, पार्ट 5 करते हैं और इसमें भी हमारे पास इक्वेशन ऑफ Hyperbola ही फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है जिसका सेंटर ओरिजिन पे है और इसका फोकस है 5 0 पे और इसकी डायरेक्ट्रिक्स है x is equals to 2 पे, यानी कि एक फोकस हमें गिवन है और इसका एक हमें डायरेक्ट्रिक्स गिवन है। तो स्टूडेंट सेंटर ओरिजिन पे है और फोकस इसका है 5 0। तो अपने चार्ट में देख जाके देखते हैं कि ऐसी कौन सी इक्वेशन ऑफ Hyperbola है जिसका फोकस सी जीरो पे हो, यानी कि 5 0 है तो वो सी जीरो हो। तो यहाँ पे हम आए, ये यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमें पता चल जाएगा कि जिसका हमारे पास फोकस 5 0 यानी कि इस तरह का फोकस हो कि प्लस माइनस सी जीरो लिखा हुआ है तो यहाँ पे 5 0, देखें इसका फोकस में 0 पहले है तो यहाँ पे 0 बाद में, इसका मतलब है सेंटर ओरिजिन पे, तो इक्वेशन ऑफ Hyperbola हम ये वाली यूज करेंगे, x square upon a square minus y square upon b square is equals to 1। ये वाली Hyperbola की इक्वेशन हम यूज करने जा रहे हैं, राइट। तो equation of hyperbola will be, ये हमने फोकस को देख के गेस किया है कि इसकी इक्वेशन क्या होनी चाहिए, x square upon a square y square upon b square is equals to 1। This is your equation number 1। और इस इक्वेशन का फोकस कहाँ पे होता है, प्लस माइनस सी जीरो पे। और अगर मैं एक फोकस की बात करूं सिर्फ पॉजिटिव वाले की तो सी जीरो, और गिवन क्या है फाइव कॉमा जीरो। तो फोकस यानी कि अब जो सी की वैल्यू मेरे पास आ गई है 5, इसमें दो फोसाई की बात नहीं कर रहे, एक ही फोकस की बात कर रहे हैं, तो हमने वहां से सी की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। और इसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन क्या होगी अगर सिर्फ पॉजिटिव वाले को कंसीडर करें, वैसे तो होती है x is equals to plus minus a e, a upon e, a upon e, और x is equals to 2 हमें गिवन है, तो यहाँ पे x की जगह पे हम पुट करते हैं 2 is equals to a upon e, तो a की वैल्यू आ गई हमारे पास टू ई।
अब यहाँ पे हमें we know that c is equals to A E होता है। C हमने अभी फाइंड आउट किया है 5, a हमने अभी फाइंड आउट करना है और e हमें गिवन है a upon 2। अगर यहाँ से मैं e निकालूं, यहाँ से अगर मैं e निकालूं तो e is equals to a upon 2, तो यहाँ पे हमने पुट कर दिया a upon 2, तो 5 टू ज़ा 10 is equals to a square, तो a square की वैल्यू आ गई हमारे पास 10। जब a की वैल्यू आ गई है और c की वैल्यू भी मौजूद है, c is equals to 5, so we know that c square is equals to a square plus b square. C यानी कि 5 का square, a square is 10 plus b square, तो b square किसके इक्वल हो जाएगा, 5 का square is 25 minus 10, तो b square आ जाएगा 15। A square की भी वैल्यू आ गई और b square की भी वैल्यू आ गई। अब इन दोनों वैल्यूज को उठाएंगे और इक्वेशन 1 में पुट करेंगे। Put in equation 1, x square, a square की जगह पे पुट करेंगे 10, b square की जगह पे पुट करेंगे 15 is equals to 1। This is your required equation of hyperbola, जिसका फोकस 5 0 पे है और इसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन है x is equals to 2। तो स्टूडेंट देखा हमने किस तरह से इसे फाइंड आउट कर लिया है। अब इसी का नेक्स्ट पार्ट हम करने जा रहे हैं और नेक्स्ट पार्ट में भी आ, हमें इसेंट्रिसिटी गिवन है और फोकस गिवन है, राइट। तो अब इसको हमने किस तरह से फाइंड आउट करना है। अब इसका फोकस है 8 0 पे, तो हमने अपने टेबल पे आना है और देखना है कि ऐसा कौन सी इक्वेशन है जिसका फोकस हो सी जीरो पे। तो यही वाली कंडीशन है सी जीरो, तो इक्वेशन तो यही होगी x square upon a square minus y square upon b square is equals to 1। Focus जिसका हो plus minus c comma 0, the equation of hyperbola will be will be x square upon a square minus y square upon b square is equals to 1। इसको इक्वेशन 1 का नाम दे दें और इसका फोकस C 0 पे होता है और हमें गिवन कितना है एट कॉमा ज़ीरो। कंपेयर करें तो कंपेयर करने से हमारे पास सी की वैल्यू आ गई जो कि है 8, और सी की वैल्यू तो आ ही गई एंड इसेंट्रिसिटी हमें गिवन है, it is given that eccentricity इसकी है 3, E is equals to 3। तो फॉर्मूला यूज करेंगे। फॉर्मूला क्या होगा हमारे पास, we know that C is equals to A E, C is 8, E denominator में आ जाएगा जो कि 3 है, तो ए की वैल्यू आ गई हमारे पास एट अपॉन थ्री। ए की वैल्यू भी आ गई, सी की वैल्यू भी हमारे पास मौजूद है। We can easily find out the value of B. We know that C square is equals to A square plus B square. C यानी कि 8 का स्क्वायर, ए यानी कि एट अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। 8 का स्क्वायर इज 64, ये टर्म इधर ले आइए तो 64 अपॉन थ्री का स्क्वायर 9 हो जाएगा, is equals to B square. इसको एलसीएम लेके सॉल्व कीजिए या फिर कैलकुलेटर में डालिए डायरेक्ट, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी और वो वैल्यू होगी हमारे पास 512 अपॉन नाइन। ए की वैल्यू भी आ गई और बी की वैल्यू भी आ गई, दोनों वैल्यूज को उठाएंगे और इक्वेशन 1 में पुट करेंगे। Put in equation 1। Equation 1 implies that x square upon a square यानी कि एट अपॉन थ्री का square minus y square upon b square, b square क्या है 512 upon nine is equals to 1। तो अब ये डबल, अ, फ्रैक्शन में है तो 3 का स्क्वायर ऊपर चला जाएगा यानी कि नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा और 8 स्क्वायर जो कि 64 होता है ये नीचे ही रहेगा और ये भी nine y square upon five one two is equals to 1। ये हमारे पास इसका फाइनल रिजल्ट है। तो हमने equation of hyperbola find out कर ली जिसका इसेंट्रिसिटी हमें गिवन थी और फोकस हमें गिवन था, तो हमने इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए इसकी equation of hyperbola find out कर ली। इसी का लास्ट पार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 का, आ, क्वेश्चन नंबर 1 का लास्ट पार्ट जो कि क्वेश्चन नंबर 7 है। इसमें इसेंट्रिसिटी हमें गिवन है और वर्टेक्स हमें गिवन है। तो स्टूडेंट अगेन हमने देखना है चार्ट में जाके कि ऐसा कौन सा इक्वेशन ऑफ हाइपरबोल-, Hyperbola है जिसमें वर्टेक्स 0,4 पे है। तो हमने जब देखा तो equation of hyperbola will be ये हमने वर्टेक्स को देख के अंदाजा लगाया है कि इसकी इक्वेशन ऑफ Hyperbola क्या होगी, y square upon b square minus x square upon a square is equals to 1, and this is your equation number 1। और इसका वर्टेक्स कहाँ पे होता है? वर्टेक्स होता है 0 कॉमा ए पे, और हमें गिवन क्या है 0 कॉमा 4। जब इसको कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू हमारे पास आ गई जो कि है 4। इसेंट्रिसिटी हमें गिवन है, गिवन क्या है हमें e is equals to 2, तो we know that c is equals to A E, A है 4, E है 2, तो c की वैल्यू भी हमारे पास आ गई 4 टू ज़ा एट। अब हमने निकालनी है, सिर्फ b की वैल्यू रह गई है ताकि इक्वेशन 1 में डाल के हम Hyperbola की इक्वेशन निकाल लें। तो फॉर्मूला हमें पता है, we know that c square is equals to a square plus b square. C क्या है हमारे पास 8 स्क्वायर, ए क्या है 4 स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। तो बी स्क्वायर किसके इक्वल होगा, 8 का स्क्वायर 64 माइनस 4 का स्क्वायर 16, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई 48। बी स्क्वायर ही हमें चाहिए ताकि इक्वेशन 1 में पुट कर लें। Put in equation 1, y square upon b square जो कि है 48 minus x square upon a square जो कि है 4 का स्क्वायर इज इक्वल्स टू 1। तो फाइनल इक्वेशन आ गई वाई स्क्वायर, इसकी इक्वेशन होती है y square upon a square. तो ए स्क्वायर यानी कि ये हो जाएगा 4 का स्क्वायर और एक्स स्क्वायर के नीचे होता है बी स्क्वायर 48। तो वाई स्क्वायर अपॉन 4 का स्क्वायर हो जाएगा 16 minus x square upon 48 is equals to 1। तो ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ Hyperbola आ गई है जिसका सेंटर ओरिजिन पे है और इसकी इसेंट्रिसिटी है 2 और इसका वर्टेक्स है 0 कॉमा 4। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 2 शुरू करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में भी हमें इक्वेशन ऑफ Parabola ही फाइंड आउट करनी है, लेकिन अब इसका सेंटर ओरिजिन पे नहीं है बल्कि इसका सेंटर है 1 3, यानी कि या तो केस 3 लगेगा या केस 4 लगेगा। फोकस की, अ, हमें कोऑर्डिनेट्स भी गिवन है, इसेंट्रिसिटी गिवन है और साथ में ये भी गिवन है कि transverse axis is parallel to x axis. तो स्टूडेंट सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि transverse axis parallel to x axis की इक्वेशन क्या होती है। तो यहाँ पे हमने देखा ट्रांसवर्स एक्सिस, ये ट्रांसवर्स एक्सिस का कॉलम है, parallel to x axis, equation हमारे पास ये होगी और इसका सेंटर एच कॉमा के पे होगा और इसकी इक्वेशन होगी x minus h square upon a square y minus k square upon b square is equals to 1। तो हमने पैरेलल टू एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होगी यहाँ पे लिख देते हैं। If the transverse axis is parallel to x axis, then the equation of hyperbola will be, the equation of hyperbola will be x minus h square upon a square minus y minus k का whole square upon b square is equals to 1। और इसको हम नेम दे देंगे इक्वेशन नंबर 1 का। अब इसका सेंटर कहाँ होता है? H कॉमा के पे। सेंटर जिसको हम h कॉमा के कहते हैं, ये हमें गिवन है कि सेंटर इज एट 1 कॉमा 3, यानी कि h की वैल्यू हमारे पास है 1 और k की वैल्यू हमारे पास है 3। तो h और k की वैल्यूज तो हमें पता चल गई। तो ये हमारे पास h और k की वैल्यूज आ गई हैं। अब हमने इसका फोकस देखना है। फोकस है इसका 2 कॉमा 3 पे, और जो ये हमारे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ Parabola है, अगर हम इसके एक फोकस की बात करें, वैसे तो इसके दो फोकस होते हैं, अगर इसके फर्स्ट फोकस की बात करें तो ये है h plus c comma k, और हमें गिवन क्या है 2 कॉमा 3। तो इन दोनों को कंपेयर करें तो h plus c is equals to 2 आ रहा है। H की वैल्यू अभी हमारे पास मौजूद है 1 plus c is equals to 2, तो c की वैल्यू आ जाएगी 2 माइनस 1, तो c आ जाएगा हमारे पास 1। और यहाँ से k की वैल्यू दोबारा से 3, ये प्रूव भी हो गई, पहले भी हमने k की वैल्यू निकाल ली थी, तो यहाँ से भी प्रूव हो गई कि k की वैल्यू 3 ही है। तो c की वैल्यू हमने फोकस से निकाल ली है। अब ये इसेंट्रिसिटी को यूज करते हुए हम इसका a भी निकाल लेंगे। We know that c is equals to A E, c की वैल्यू है 1 और इसेंट्रिसिटी इसकी है अंडर रूट 3, तो a आ जाएगा हमारे पास 1 अपॉन रूट थ्री। तो इस तरह से हमारे पास a की वैल्यू भी आ गई। अब हमने निकालनी है b की वैल्यू। तो b की वैल्यू निकालने के लिए we know that c square is equals to a square plus b square. C square यानी कि 1 का स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी कि 1 अपॉन अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। तो 1 माइनस 1 अपॉन थ्री हो जाएगा, क्योंकि रूट से स्क्वायर कैंसिल होके सिर्फ 3 रह जाएगा।
is equals to b square. तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी, एलसीएम लीजिए, three minus one is two by three, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू अपॉन थ्री। अगर सिर्फ बी की चाहिए तो under root two upon three की आ जाएगी, लेकिन हमें बी स्क्वायर की ही चाहिए। अब इसको उठाएंगे और इक्वेशन वन में अपनी सारी वैल्यूज पुट कर देंगे, एच के ए और बी की। पुट इन इक्वेशन वन, तो x minus h, h की जगह पे आ जाएगा वन अपॉन ए स्क्वायर, अब इसका स्क्वायर यानी कि वन अपॉन रूट थ्री का square, minus y minus k, k क्या है थ्री, और बी स्क्वायर, बी स्क्वायर है two by three is equals to one. तो अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, ये वन अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर है तो रूट से स्क्वायर कैंसिल होके वन अपॉन थ्री रह जाएगा, और थ्री ऊपर आके थ्री एक्स माइनस वन का स्क्वायर, और इसी तरह से ये भी three upon two y minus three का square is equals to one. अब एलसीएम ले लीजिए तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, एक्स माइनस वन का square minus three y minus three का स्क्वायर, और जो नीचे डिनोमिनेटर में टू था यहाँ पे वन से आके मल्टीप्लाई होके टू हो जाएगा, वन टू ज़ा टू। तो ये हमारे पास फाइनल इक्वेशन ऑफ Hyperbola आ गई है, जिसका सेंटर वन अपॉन वन थ्री पे था, इसका फोकस टू कॉमा थ्री पे था और इसकी सेंट्रिसिटी अंडर रूट थ्री थी, और इसका transverse axis parallel to x axis था। तो ये हमने तरीका यूज करते हुए इसकी equation of hyperbola find out कर ली। स्टूडेंट अब इसी का ही part 2 हम देखते हैं, और part 2 में भी सेंटर इसका वन अपॉन थ्री पे ही है, लेकिन इसका फोकस फोर कॉमा फाइव पे है। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन हमें न्यू गिवन है वो ये कि इसका जो ट्रांसवर्स एक्सिस है ये पैरेलल टू वाई एक्सिस है। तो अगर transverse axis parallel to y axis हो, then the equation of hyperbola will be, equation of hyperbola will be fourth case, यानी कि y minus k का square upon a square minus x minus h का square upon b square is equals to one. इसको हमने इक्वेशन वन का नाम दे दिया। अब ये जो इक्वेशन है इसका सेंटर होता है h कॉमा के पे, centre is equals to h comma k, और जो सेंटर हमें गिवन है ये है वन कॉमा थ्री, यानी कि h की वैल्यू आ जाएगी वन और k की वैल्यू आ जाएगी थ्री।
तो h और k की वैल्यूज तो इसके सेंटर से ही हमने फाइंड आउट कर ली। अब इसके फोकस पे जाते हैं। फोकस हमारे पास इस इक्वेशन का क्या होता है, अगर सिर्फ प्लस वाले की बात करें तो फोकस होता है h comma k plus c, और हमें गिवन क्या है वन कॉमा फाइव। इन दोनों को कंपेयर करें तो h की वैल्यू वन आ गई, जो कि पहले भी वन ही थी। K plus c is equals to five, k की वैल्यू है थ्री, तो c की वैल्यू आ जाएगी five minus three that is two. तो c की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली यहाँ से, जो कि आ गई है हमारे पास टू। एक इंफॉर्मेशन तो हमने यहाँ यूज कर ली, और जो दूसरी इंफॉर्मेशन है कि इसके डायरेक्ट्रिक्स है y is equals to four, उसको हम यहाँ पे यूज करते हैं इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स। इसकी इक्वेशन होगी, अगर सिर्फ पॉजिटिव वाले की बात करें, y is equals to a upon e plus k, तो y is equals to y is equals to four तो हमें गिवन है, तो हम यहाँ पे पुट भी कर सकते हैं y is equals to four और a upon e as it is, और k भी हमें गिवन है, k, k हमने फाइंड आउट कर लिया अभी जो कि है थ्री, तो four minus three is equals to a upon e, four minus three is one, तो a is equals to e। तो इस कंडीशन को हम यूज करते हुए a और b फाइंड आउट कर लेंगे। We know that c is equals to AE, E की वैल्यू भी a ही है क्योंकि a is equals to E के इक्वल है, तो c हो जाएगा a स्क्वायर, और c की वैल्यू अभी हमने फाइंड आउट कर ली है, तो c किसके इक्वल है, टू के इक्वल है, तो two is equals to a square, तो a स्क्वायर की वैल्यू आ गई है हमारे पास टू। अब b स्क्वायर की रह गई है, तो b स्क्वायर के लिए हम क्या करेंगे, we know that c square is equals to a square plus b square, तो c हो जाएगा हमारे पास टू का स्क्वायर, ए स्क्वायर गिवन है जो कि टू ही है, प्लस बी स्क्वायर, तो four minus two is equals to b square, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू। ए स्क्वायर की भी टू है, बी स्क्वायर की भी टू है। अब इन दोनों वैल्यूज को उठाएंगे और एच और के की वैल्यूज को भी इक्वेशन वन में पुट करेंगे। Put all values in equation number one.
तो इक्वेशन वन क्या हो जाएगी हमारे पास, y माइनस के यानी कि y माइनस थ्री का whole square upon a square, a क्या है two, minus x minus h, h क्या है one, upon b square, b square है two is equals to one. तो ये हमने equation of hyperbola find out कर ली है, जिसका transverse axis parallel to y axis था और फोकस वन कॉमा फाइव पे था, और इसकी इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स थी y is equals to four, और इसका सेंटर ओरिजिन पे नहीं बल्कि वन कॉमा थ्री पे था। तो ट्रांसवर्स एक्सिस को हमने देखते हुए पहले इसकी इक्वेशन ऑफ Hyperbola सजेस्ट की, फिर उसको देखते हुए हमने इसका सेंटर, फोकस और डायरेक्ट्रिक्स को यूज करते हुए हमने इसकी इक्वेशन फाइंड आउट कर ली। तो स्टूडेंट, इस वीडियो को हम यहीं तक स्टॉप करते हैं। फर्दर क्वेश्चंस देखने के लिए मेरी नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। Thank you so much.